jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। छियासठ पदों पर वैज्ञानिक सहायकों की भर्ती। छियासठ पदों पर वैज्ञानिक सहायकों की नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। बता दें, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने गुरुवार को वैज्ञानिक सहायक प्रतियोगिता परीक्षा 2021 के लिए विज्ञापन जारी कर दिया है। बता दें, अभ्यर्थी 11 अक्टूबर से 25 अक्टूबर तक आवेदन कर सकेंगे। जेएसएससी की ओर से जारी किए गए विज्ञापन में रेगुलर और बैकलॉग वैकेंसी निकाली गई है। बता दें, नियमित नियुक्ति प्रक्रिया में वैज्ञानिक सहायकों के बासठ पदों पर नियुक्ति होगी, जबकि बैकलॉग के चार पदों पर नियुक्ति होगी। यौन शोषण के आरोपी सुनील को मिली जमानत, छह माह तक झारखंड में रहना मना। झारखंड हाईकोर्ट के जस्टिस राजेश कुमार की अदालत ने यौन शोषण मामले में आरोपी सुनील तिवारी को सशर्त जमानत दी है। बता दें, अदालत ने छह माह तक झारखंड से बाहर रहने, मामले से जुड़ी अनुसंधान या कोर्ट के नहीं बुलाने तक झारखंड नहीं आने और मोबाइल नंबर नहीं बदलने जैसी शर्त लगाई है। बता दें, इससे पूर्व प्रार्थी की ओर से वरीय अधिवक्ता आर एस मजूमदार ने पैरवी करते हुए जमानत देने की गुहार लगाई थी। रांची नगर निगम शुरू की डेड बॉडी फ्रीजर देने की पहल। रांची नगर निगम ने वार्ड पार्षदों को डेड बॉडी फ्रीजर देने की पहल शुरू कर दी है। बता दें, इसमें शव को लंबे समय तक सुरक्षित रखा जा सकता है। कोरोना के दूसरी लहर के दौरान पार्षदों ने डेड बॉडी फ्रीजर की मांग की थी। उनका कहना था कि शहर में हर दिन दर्जनों लोगों की मौत कोरोना से हो रही है। इसमें से कई लोग ऐसे हैं जिनके परिजन दूसरे शहर या फिर विदेश में रह रहे हैं। ऐसे में उनसे संपर्क करने पर वे एक से दो दिन तक शव को सुरक्षित रखने का आग्रह कर रहे थे। सरकारी स्कूलों में खेल शिक्षक की कमी। झारखंड के हजारीबाग जिले में खेल शिक्षक की कमी है। बता दें, इसके अलावा सभी दस कस्तूरबा आवासीय बालिका विद्यालय एवं उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल स्तर पर एकमात्र इंदिरा गांधी आवासीय स्कूल में भी खेल शिक्षक का अभाव है। बता दें, राज्य सरकार ने कक्षा नौवीं से दसवीं में अध्ययनरत विद्यार्थियों को खेलकूद में प्रतिभावान बनाने का निर्णय लिया है। इधर सवाल यह है कि शिक्षकों की कमी के कारण विद्यार्थी खेल में कैसे आगे बढ़ेंगे। बता दें, हजारीबाग जिले में छियालीस खेल शिक्षकों की बहाली 2019 में हुई थी। वहीं बहत्तर आवेदनों में चौवन शिक्षक बहाल हुए। चार नवनियुक्त जजों ने ली शपथ। चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन ने शुक्रवार को झारखंड हाईकोर्ट के नवनियुक्त न्यायाधीश गौतम कुमार चौधरी, अंबुजनाथ, नवीनतम कुमार व संजय प्रसाद को पद व गोपनीयता की शपथ दिलाई। बता दें, शपथ दिलाने के पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा जारी नियुक्त वारंट का हिंदी अंग्रेजी भाषा में पाठ किया गया।
बीपीएससी में झारखंड की चंदा भारती सेकेंड टॉपर। बिहार लोक सेवा आयोग ने पैंसठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा का अंतिम रिजल्ट गुरुवार को जारी कर दिया। बता दें, इसमें 422 अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया। रोहतास के गौरव सिंह ने टॉप किया है, जबकि बांका की चंदा भारती को दूसरा स्थान मिला है। बता दें, चंदा भारती ने वर्ष 2010 में पाकुड़ स्थित डीएवी से दसवीं पास की। इसके बाद चंदा ने बोकारो के डीपीएस से बारहवीं तक की पढ़ाई पूरी की, फिर बीआईटी सिंदरी से बीटेक की डिग्री ली। पंचायत सचिव व लिपिक नियुक्ति मामले में जेएसएससी असमंजस में। इंटरमीडिएट स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा मामले में झारखंड कर्मचारी चयन आयोग उहापोह की स्थिति में है। बता दें, आयोग राज्य सरकार से परामर्श मिलने का इंतजार कर रहा है। अंतिम मेधा सूची व रिजल्ट निकालने के बिंदु पर आयोग ने 23 जुलाई 2021 को कार्मिक प्रशासनिक सुधार व राजभाषा विभागों को पत्र लिखा था। पत्र में सभी 24 जिलों के अंतिम मेधा सूची निकालने के लिए पुनः सेवा व जिला का विकल्प मांगने का सुझाव दिया था, लेकिन अब तक कार्मिक विभाग की ओर से किसी प्रकार का मार्गदर्शन आयोग को प्राप्त नहीं हुआ है। झारखंड के 11 गैर अनुसूचित जिलों में शिक्षकों की नियुक्ति जल्द। राज्य के 11 गैर अनुसूचित जिलों के हाई स्कूल में इतिहास व नागरिक शास्त्र में विषय में शिक्षकों की नियुक्ति होगी। बता दें, नियुक्ति को लेकर संबंधित प्रक्रिया पूरी करने के लिए संबंधित पत्र कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग ने जारी कर दिया है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को पत्र प्राप्त हो गया है। पत्र में कहा गया है कि इतिहास, नागरिक शास्त्र विषय में अनुसूचित जिलों में नियुक्ति पूरी की जा चुकी है। यह मामला फिलहाल सुप्रीम कोर्ट में विचाराधीन है। इस मामले में विचार विमर्श के बाद यह निर्णय लिया गया है कि गैर अनुसूचित जिला में भी इतिहास नागरिक विषय में नियुक्ति पूर्ण की जाए। धनबाद में बड़ा हादसा, गोलगप्पा खा रहे पर गिरा ग्यारह हजार वोल्ट तार, छह लोग झुलसे। धनबाद शहर के बैंक मोड़ स्थित व्यस्तम क्षेत्र उर्मिला टावर के पास बिजली का ग्यारह केवी तार टूटकर गिर गया। बता दें, हादसे में करंट लगने से छह लोग झुलस गए। इनमें से एक की स्थिति गंभीर है। घटना गुरुवार शाम करीब पाँच बजकर तीस मिनट की है। कम उम्र के बच्चे को दिया वाहन तो भरना होगा पच्चीस हजार हर्जाना। जीवन अनमोल है, बता दें अपने जीवन से खिलवाड़ न करें। सड़क दुर्घटना में हर रोज 40 प्रतिशत युवाओं की मौत होती है। इसके पीछे का कारण है अनसेफ ड्राइविंग और बिना हेलमेट बाइक चलाना। कम उम्र के बच्चे कई दफ़ा बाइक चलाते पकड़े जाते हैं, उन पर जुर्माना भी होता है, लेकिन उनके अभिभावक यह भूल जाते हैं कि मोटर व्हीकल एक्ट के सेक्शन एक सौ निन्यानवे ए के तहत कम उम्र के बच्चे अगर वाहन चलाते पकड़े जाते हैं तो ऐसे हालात में अभिभावक पर पच्चीस हज़ार रुपये जुर्माना और तीन वर्ष का कारावास का प्रावधान है।
झारखंड में आदिवासी सलाहकार परिषद के गठन पर बढ़ेगा विवाद। आदिवासी सलाहकार परिषद के गठन में राजभवन की भूमिका खत्म करने को लेकर राज्यपाल रमेश बैस द्वारा सवाल उठाए जाने के बाद यह मुद्दा एक बार फिर तूल पकड़ने लगा है। बता दें, भाजपा पहले से ही परिषद के गठन की प्रक्रिया को असंवैधानिक बताकर गठबंधन सरकार को घेरती आ रही है। अब राज्यपाल के रुख से उसके तेवर और कड़े हो सकते हैं। हालाँकि सत्ता पक्ष भी इस मुद्दे पर झुकने के मूड में नहीं दिख रहा और वह इसे आदिवासी सियासत से जोड़ने की कोशिश में है। लातेहार में जंगली हाथी ने दो ग्रामीणों को मार डाला। लातेहार जिले के बालूमाथ थाना क्षेत्र अंतर्गत बरियातू प्रखंड के अमरवाडीह पंचायत में शुक्रवार की सुबह एक जंगली हाथी ने दो चरवाहों को कुचलकर जान ले ली और जमकर उत्पात मचाया। बता दें, मृतकों की पहचान अम्बाखाड़ निवासी गोविंद यादव व नवाडीह निवासी सुबोध उरांव के रूप में की गई है। ग्रामीणों ने बताया कि गोविंद यादव मवेशियों को चराने के लिए जंगल जा रहे थे, तभी जंगली हाथियों के झुंड से बिछड़कर एक हाथी ने उन पर हमला कर दिया। मौसम विभाग के अनुसार शुक्रवार को राजधानी रांची में सुबह सात बजे आसमान साफ है। बता दें, तेज धूप खिली है। शहर में आर्द्रता का स्तर नवासी प्रतिशत है। हवा नहीं चलने के कारण लोगों को हल्की उमस और गर्मी का सामना करना पड़ रहा है। मौसम विभाग के अनुसार दिन में रांची का मौसम मुख्य रूप से साफ रहेगा। वहीं दोपहर बाद आसमान में हल्के बादल दिख सकते हैं। इसके कारण हल्की बारिश होगी। शहर का अधिकतम तापमान बत्तीस डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की संभावना है। बैंकों से लोन लेकर जिले में युवा रोजगार करे खूंटी डीसी। वित्तीय सेवा वित्त विभाग भारत सरकार के निर्देश पर लाए हैं। त्यौहार आपके द्वार थीम के साथ नगर भवन में समारोह का आयोजन किया गया। इसके साथ ही ग्राहक जनसंपर्क अभियान शुरू हुआ। बता दें, उद्घाटन Khunti DC Shashi Ranjan, DDC Arun Kumar Singh, BOI के विक्रम सिंह ने संयुक्त रूप से किया। मौके पर डीसी ने कहा कि कोविड संक्रमण काल के दौरान उद्योग धंधे पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा है। अब धीरे धीरे उद्योग धंधे के साथ जिले की अर्थव्यवस्था पटरी पर आने लगी है। जिले के व्यवसायी वर्ग, खासकर युवा वर्ग को चाहिए कि बैंकों से आर्थिक सहायता लेकर स्वरोजगार की दिशा में आगे बढ़े। तनाव में रह रहे पुलिसकर्मियों की सूची होगी तैयार। राज्य पुलिस तनाव में रह रहे व पारिवारिक समस्या से जूझ रहे पुलिसकर्मियों की सूची तैयार कर रही है। बता दें, हाल के दिनों में पारिवारिक कारणों व अन्य कारणों से पुलिस पदाधिकारियों व कर्मियों के द्वारा आत्महत्या की बात सामने आई है। ऐसे में डीजीपी नीरज सिन्हा ने ऐसी वारदातों को रोकने की दिशा में बड़ी पहल की है। डीजीपी के निर्देश पर IG operation Amol V Homkar ने सभी जिलों के एसपी व पुलिस की सभी शाखाओं के प्रमुखों को पत्र लिखा है। पत्र के जरिए आईजी ने जानकारी मांगी है कि पारिवारिक समस्या से जूझ रहे या अवसाद से ग्रसित किसी पुलिस पदाधिकारी या कर्मी की सूचना संज्ञान में आई है तो इसकी सूची अविलंब उनके कार्यालय को भेजे।
तीन करोड़ बच्चों के पास डिजिटल डिवाइस नहीं। भारत में 2.9 करोड़ से अधिक बच्चों की पहुंच डिजिटल उपकरणों तक नहीं है। बता दें, ये आंकड़े शिक्षा मंत्रालय की एक रिपोर्ट से पता चले हैं। इन छात्रों को कोविड के कारण स्कूल बंद होने से एक साल से अधिक समय तक नुकसान का सामना करना पड़ा है। बता दें, 2020-21 for counselling teaching and learning शीर्ष वाली रिपोर्ट के प्रारंभिक वर्जन में कहा गया था कि 2.9 करोड़ में से सबसे ज़्यादा अधिक छात्र बिहार के थे, जिनकी तादाद 1.4 करोड़ से अधिक बताई गई थी। बिहार के बाद डिजिटल डिवाइस तक पहुंच न बनाने वाले सबसे अधिक छात्र झारखंड के हैं। बता दें, झारखंड में साढ़े बत्तीस लाख बच्चों के पास डिजिटल एक्सेस नहीं है। वहीं बिना डिजिटल एक्सेस के कर्नाटक में इकतीस पॉइंट तीन लाख छात्र थे, जिनके पास इन उपकरणों तक पहुंच नहीं थी। धन्यवाद।